इंटरनेशनल काउंटिंग सिस्टम के बारे में बताएंगे अब आपको गलते कि इंटरनेशनल काउंटिंग सिस्टम जानना क्यों जरूरी है जबकि Indian Counting System के बारे में हमको पहले से पता है तो हम इसे क्यों पढ़ रहे हैं Indian Counting System केवल Indian Continental Countries में यूज किया जाता है जैसे कि भारत, भांगलादेश, पाकिस्तान, एक्सेक्टरा जबकि International Counting System पूरी दुनिया में यूज किया जाता है अब इसमें हम ये पता करेंगे कि International Counting System क्या होता है जैसे International Counting System कई periods से मिलके बनता है जैसे पहला है इसका period यूनिट दूसरा period होता है थाउजेंड तीसरा period होता है मिलियंज चौथा period होता है बिलियंज एंड एक्सेक्टरा आईए अब हम terms के बारे में बताते हैं पिर टेक period तीन terms से मिलके बनता है यूनिट टर्म में तीन टर्म कौन कौन से होते हैं पहला टर्म होता है बंस दूसरा terms होता है 10 एंड तीसरा होता है 100 इसे परकार थाउजेंड में पहला टर्म होता है 1000 दूसरा term होता है 10,000 तीसरा term होता है 100,000 इसी परकार millions में पहला term होता है million दूसरा term होता है 10 10 million, इसे प्रकार billions में, पहला टर्म होता है billion, दूसा टर्म होता है 10 billion, तीसा टर्म होता है 100 billion अब हम, आपको प्लेस वेलू के बारे में बताएंगे place value में once में हमेशा one digit होती है इसी तरह tense में दो digit आती है यानी one zero होती है अब जैसे हम यहाँ देख रहा है कि जब भी हम number right करेंगे तो right से left की हो जाएंगे तो हमेशा periods में digits बढ़ती चली जाती है है जैसे कि 100 की digit लिखेंगे तो तीन डिजिट होती है one zero zero तो हम यहाँ पर देख रहा है कि once में one digit थी 10s में two digits थी 100 में three digits हो गई यानी 110 बढ़ रहा है इसी प्रकार thousand में three zero होंगे यानी total four digit होंगी इसी प्रकार ten thousand में five digit होंगी one two three four five इसी प्रकार hundred thousand में six digit होंगी one two three four five six seven million में seven digit होंगी one two three four five six seven इसी प्रकार ten million में eight digit होंगी one two three four five six seven eight इसी प्रकार hundred billion में nine digit होंगी one two three four five six seven eight nine इसी प्रकार इसी प्रकार hundred billion में twelve digit होंगी one two three four five six seven eight nine ten इसी प्रकार hundred billion में twelve digit होंगी one two three four five six seven eight nine nine ten eleven twelve आईए अब हम देखते हैं प्लेस वैलू कितने डिजिट की है सबसे पहले इसमें यहां पर देख रहा हैं once में हम यहां पर one digit देख रहा हैं तो डिजिट हो गई इसकी one इसी प्रकार बिजिट हो गईए इसी प्रकार hundred में यहां पर देख रहा है तो इसकी डिजिट हो गई त्री यहां पर thousand में Premcha आई पर इसकी डिजिट हो गई पोड उसी प्रकार hundred thousand में भीर टीजिट है तर आप िध्स्ध यहां तो 7 डिजिट हो गई 10 मिलियन में 8 डिजिट है तो 8 डिजिट हो गई 100 मिलियन में 9 डिजिट है तो 9 डिजिट हो गई बिलियन में 10 डिजिट है तो 10 डिजिट हो गई 10 बिलियन में 11 डिजिट है 11 डिजिट हो गई और 100 बिलियन में 12 डिजिट है तो 12 डिजिट हो गए इस प्रकार हम यह पता लगा सकते हैं कि किस प्लेस वैलू में कितनी डिजिट होती International Counting System में नमबर को पढ़ने और लिखने के लिए 3K ग्रुप में कॉमा का यूज करते हैं तो यूजिंग कॉमा आफ्टर 3 डिजिट आईए अब हम एक्जाम्पल के जरिये से समझते हैं जैसे हम यह पर कोई नमबर लेट किये ले रहे हैं 9 6 4 0 3 8 2 3 1 0 5 2 अब हम यहाँ पर देख रहा हैं कि यह नमबर काफी बाहर हमने माल लिया है तो अब इसको वर्ट्स में कैसे लिखेंगे तो वर्ट्स में लिखने के लिए सबसे पहले हम कामा का यूज करेंगे अभी हमने आपको उपर बताया यूजिंग कामा आफ्टर 3 डिजट तो राइट साइट से हम कामा को यूज करेंगे तो यहां से काउंट करते हैं तीन तीन डिजिट में कामा लगाएंगे यहां पर कामा का यूज करेंगे तो कामा कहां पर आएगा तीन डिजिट के बाद तू फाइब जीडो इसके बाद वन-थ्री-टू तेन डिजिट के बाद आएग उसके बाद एक बीजिट जी रो उसके बाद यहां पर फिकर एट डिजिट हीं है तो अब नहीं लगेगा अब इसको व श्ला लिखेंगे तो यहां पर हम देख रहे हैं यह तीन डिजिट का एक ग्रूप बन रहा है यहां पर हम देख रहे हैं कि तीन नंबर्स का एक ग्रूप बन रहा है यह ग्रूप किसके नीचे आ रहा है बिलियन के नीचे आ रहा है 964 बिलियन तो लिख देंगे 9 इसके बाद नेक्ट तीन नंबर का एक ग्रूप 038 यह किसके नीचे आ रहा है मिलियन के नीचे जिसको लिखेंगे 38 मिलियन इसके बाद जो नेक्ट तीन नंबर का बूप है वो आ रहा है 1000 के नीचे तो इसलिए इसको क्यारीट करेंगे 231,000 इसके बाद 052 यह तिन नंबर का ग्रूप कितके नीचे आ रहा है यूनिट के नीचे नीचे रीट करेंगे 52 इस प्रिकार रहा है यूनिट के नीचे नीचे रीट करेंगे हम इंटरनेस्टल काउंटिंग सिस्टम के द्वारा किसी भी नंबर को रीड और राइट कर सकते हैं जैसे कि यह नंबर है आता है तो उसको हम काउंट नहीं करते हैं यहां पर जो हमने नंबर लिया है तो यहां पर 0 का यूस नहीं किया है इसी प्रकार यहां पर 052 में भी हमने यहां पर 52 लिखा है इसका मतलब क्या हुआ हमने यहां पर 0 नहीं लिया है इसका मतलब यह हुआ कि 100 के टर्म में 0 आएगा तो हम उसको नहीं लिखेंगे अभी तक आपको हमने जितना पढ़ाया है उसके आदार पे हम आपको Conclusion पताएंगे कि Conclusion इसका क्याने की पैला पॉइंट यह है जब नंबर लिखेंगे तो राइट से लेट की और लिखेंगे जब भी रेट करेंगे तो लेट टू डाइट करेंगे राइट में जैसे राइट टू लेफ्ट होता है तो रीडिंग में हमें सा इसके अपोर्डिट होता है दूसरा पॉइंट आएगा यह सिस्टम मैनी पिरियेट से मिलके बनता है जैसे की मिलियन थाउजन यूनिट तीसरा पॉइंट है इसमें पिरियेट में इच पिरियेट में भी टीन टर्म होते हैं जैसे की यूनिट में हंड्रेट टैन एंड वन्स चौता पॉइंट है कि हमेशा कॉमा राइट साइट से तीन तीन नंबर्स के ग्रूप में लगाया जाता है यूजिंग कॉमा अप्टर त्री डिजिट स्टार्टिंग फ्रॉम राइट साइट फिफ्ट पॉइंट में हम आपको इंडियन काउंटिंग सिस्टम और इंटरनेशनल काउंटिंग सिस्टम में क्या रिलेशन होता है यह कुछ नंबर्स को लेके बताते हैं इंटरनेशनल काउंटिंग सिस्टम में 100,000 है तो यह इंडियन काउंटिंग सिस्टम में 1 लैक होगा इसे परकार इंट नैस्टल काउंटिंग सिस्टम में वन मिलियोन गों टैन लाक होगा इसे परकार टैन मिलियन वन करोल के स्कवर होगा है इसी प्रकार 100 million 10 करोर के बराबर होगा इसी प्रकार 1 billion 100 करोर या वन अरब के बराबर इसी प्रकार टेन बिलियन टेन अरब के बराबर होगा इसी प्रकार आगे भी नंबर इंटरनेशनल और इंडियन नंबर सिस्टम में होते हैं यहां पर मैं आपको दो कॉइंट और बताना चाहता हूं जिनने से पहला कॉइंट यह है कि इंडियन काउंटिंग सिस्टम और इंटरनेशनल काउंटिंग सिस्टम में जो पीरियेट के टर्म्स होते हैं उनमें डिफरेंस क्या होता है इंडियन काउंटिंग सिस्टम में जो पीरियक्स होते हैं उनमें हम देखेंगे कि राइट साइट से अगर चलते हैं तो पहले तीन टम्स आते हैं फिर दो आते हैं फिर दो दो के गुप आते जाते हैं वैसे इंडिनेशनल काउंटिंग सिस्ट में चलते जाते हैं इसी के अकॉर्डिंग कॉमा भी सेठ होता है एकिसे यह रिखत ocasus निकलता है कि में आलीbooks Mar posso लगाते हैं सिर्द्ध दो हीडिा के बाड कॉमा लगाते जाते हैं वैसे इन्टेनेशनल हैं इंट मैंže दिखने का तरीका बदल जाता है I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like, share and subscribe करना मत बुलिएगा